आज मैं बनाने जा रही हूँ हमारे राजस्थान की पारंपरिक रेसिपी, जो खासकर हमारे यहाँ पर बछ बारस के दिन बनाई जाती है। इसमें चाकू का इस्तेमाल नहीं किया जाता है कोई भी सब्जी काटने के लिए, इसलिए इस तरह का कॉम्बिनेशन बनाकर तैयार किया जाता है। वैसे ये रेसिपी आप किसी समय बना सकते हैं, ऑल टाइम ये बहुत ही अच्छी लगती है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन तरह के अनाज ले लिए हैं। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं। मेरे पास ये तीनों पड़े थे तो मैंने ले लिए। यहाँ मैंने मोठ लिए हैं, साथ में मूंग लिए हैं और चने लिए हैं। इन सबको मैंने रात को भिगो दिए थे और सुबह हमने इसकी सब्ज़ी बनाकर तैयार कर ली है। तो चने में हम एक सीटी लगा लेंगे और मोठ और मूंग अच्छे से हमारे तैयार है, तो इसमें सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इन तीनों को मिला के हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। साथ में मैंने एक लीटर यहाँ पर छाछ ली है। दही की अच्छे से छाछ बना ले या फिर डायरेक्ट छाछ ले लें। इसमें हम तीन चम्मच बेसन डालेंगे। ये एकदम परफेक्ट नाप है इसका कि एक लीटर छाछ के लिए आप जो खाने वाला चम्मच होता है ना, उससे तीन चम्मच बेसन डाल दीजिए। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा धनिए का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं और इसका घोल बनकर हमारा तैयार है। एकदम सिंपल सी कढ़ी बनाकर तैयार करेंगे जो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो ये देखिए घोल हमारा एकदम परफेक्ट है, तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और चने थे ना, उसमें मैंने एक सीटी लगा ली है। इससे चने थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि मूंग और मोठ तो जल्दी गल जाते हैं, लेकिन चने थोड़े से हार्ड होते हैं तो उनको पकने में टाइम लगता है। तीनों चीज़ों को मिला के अच्छे से धो लिया है। कढ़ाई में हमने डेढ़ चम्मच सरसों का ऑयल लिया है। सरसों के तेल को पहले अच्छे से गर्म करें, फिर हल्का सा ठंडा करके उसमें मैंने जीरे और हींग का तड़का लगा दिया है। उसके बाद ये तीनों जो अनाज लिए हैं ना, हमने अच्छे से धो के इसमें डाल देंगे और अच्छे से तेल में भून लेंगे। आप ये सब्ज़ी घी में भी बना सकते हैं और तेल में भी बना सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। अच्छे से सारी चीज़ों को मिलाएंगे। और ये सब्जी और ये जो कॉम्बिनेशन आज मैंने बनाया है ना, ये हमारे राजस्थान में बछ बारस के दिन बनाया जाता है। इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच फुल भर के लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच फुल भर के धनिए का पाउडर और इसी के साथ अमचूर का पाउडर आधा चम्मच। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले हैं जो जले नहीं। बाकी ये सब्जी है जो सूखी बनती है, इसमें पानी का यूज़ नहीं होता है। बछ बारस के दिन जो माँ होती है ना, वो अपने बेटे की लंबी उम्र के लिए एक व्रत रखती है और उसमें ये ऐसी सब्जियां और रोटी बनाकर तैयार करती है, जिसमें चाकू का यूज़ नहीं किया जाता है। मतलब चाकू से काटी हुई सब्जियां उस दिन नहीं बनाई जाती है। वैसे तो ये रेसिपी हम ऑल टाइम बनाते रहते हैं जब भी हमारी इच्छा होती है, पर ये ख़ास ये कॉम्बिनेशन है ना, कढ़ी और ये मिक्स सब्जी और साथ में bajre ki roti, ये बछ बारस के दिन बनाया जाता है। उसमें गाय की पूजा की जाती है। कहते हैं जो गाय है ना, उसमें गाय माता में 36 करोड़ देवी देवता का वास होता है, तो एक गाय की पूजा करने से हमें 36 करोड़ देवी देवता की पूजा करने का मौका मिल जाता है, ऐसा कहा जाता है। इसलिए मैंने ये रेसिपी आपके लिए बनाई है। यदि आप इस व्रत को करते हैं और बनाते हैं तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और ये देखिए मेरी मेहंदी <laughs> मैंने इस हाथ के मैंने खुद ने लगाई है। वैसे मुझे मेहंदी लगाने का बहुत शौक है, लेकिन ज़्यादा लगानी आती नहीं है, तो मैंने ऐसे ही बना ली है आडी टेढ़ी, और दूसरे हाथ की मेरी सिस्टर ने लगाई है। और इधर हम कढ़ी बना लेंगे। जो हमने चने और वो बनाई थे ना सब्जी, वो हमने निकाल लिए, थोड़ी सी कढ़ाई में बचा के उसमें ये कढ़ी वाला घोल डाल के इसे लगातार चलाते जाएंगे। यहाँ मैंने ली है कसूरी मेथी। तो अभी जो सीज़न है ना उसमें क्या होता है, कसूरी मेथी या फिर जो सूखा पुदीना होता है ये इस तरह से क्रश नहीं होता है क्योंकि सीला हो जाता है बारिश के मौसम में। तो ऐसे में आपको क्या करना है, हल्का सा इसको तवे पे रोस्ट कर लेना, बिल्कुल हल्का सा, जलाना नहीं है, जला हुआ स्वाद इसका अच्छा नहीं आता है। तो हल्का सा गर्म तवे पे डालेंगे ना तो ये अच्छे से थोड़े से क्रिस्पी से हो जाते हैं और फिर इस तरह से हाथों से मसल के डालते हैं ना एकदम इसका पाउडर बन जाता है। ये देखिए एकदम है ना बढ़िया आइडिया। तो इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं किसी चीज़ में। तो बस लगातार चलाते हुए कढ़ी को अच्छे से पका लेंगे और बहुत ही स्वादिष्ट हमारी सिंपल सी कढ़ी बनकर तैयार होती है। तो इसको हम दूसरे गैस पे शिफ्ट कर देते हैं, आंच धीमी कर देते हैं और साथ में हम बनाएंगे bajre ki roti. तो इधर हम बना के तैयार कर लेते हैं। इधर मैंने इतना सारा आटा पीस के रखा है क्योंकि इस मौसम में हमारे घर में bajre ki roti बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो हम बनाते रहते हैं। क्योंकि बारिश के मौसम में हमारे यहाँ काफ़ी दिन से बारिश चल रही है, मौसम एकदम ठंडा ठंडा हो रहा है, तो कभी भी मन होता है ना खाने का तो हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो अभी हम थोड़ा-थोड़ा आटा लेके इसका गूँथ लेंगे और इसकी रोटी बनाकर तैयार करेंगे। आटे को अच्छे से मसलना है। बाजरे की रोटी जब भी हम बनाते हैं ना तो आटे को अच्छे से गूँथे ताकि उसकी रोटी है जो बहुत ही अच्छी बनती है, टूटती नहीं है। यदि आपके ऐसे हाथ पे नहीं बैठे ना तो आप बेलन चकले पे थोड़ा सा आटा लगा के उस तरह से भी बना सकते हैं, या फिर कोई प्लेट है ना उस पर बना लीजिए और प्लेट से डायरेक्ट आप उसको तवे पे डाल दीजिए तो भी आसानी से बन जाती है। और इस मौसम में बाजरे की रोटी हमें तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, हम बनाते रहते हैं। उसको घी के साथ खाइए तो मतलब बहुत ही अच्छी लगती है, कढ़ी के साथ या फिर दाल के साथ, किसी के साथ। अभी जो हमारे देसी गंवार फली और काचरा आने वाला है तो उसमें भी ये बाजरे की रोटी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है।
सब कई के खड़ा है दुकान कई के रोटी बनाऊंगा।
तो बस रोटी को इस तरह से हम फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं बनानी है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रखनी है। और इसको हम गैस पे बना रहे हैं तो थोड़ी सी पतली रखें ताकि हमारी रोटी है जो अच्छे से सीखे, कच्ची नहीं रहे। वैसे तो चूल्हे पे बनी हुई रोटी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, लेकिन अभी बारिश हो रही है इतने दिन से लगातार, तो लकड़ी वगैरह सूखी नहीं है, सब गिल्ली हो रही है। पहले उनको अलग से रखा नहीं कहीं सूखी जगह पे। बाकी चूल्हे पे बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है ये, और ज़्यादा स्वाद इसका डबल हो जाता है। तो तवा अच्छे से गर्म हो जाए तो रोटी डाल के उसको अलट पलट के अच्छे से सेकना है।
यहाँ पर तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए। ठंडे तवे पे हम रोटी डालेंगे तो रोटी फट जाती है, बाजरे की जो रोटी होती है ना वो फट जाती है। अभी मैंने थोड़ा सा धनिया लिया है तो उसको भी मैंने हाथ से तोड़ के डाला है। मैंने उस हिसाब से रेसिपी बनाई है ना, तो अभी मैंने चाकू से काट के डाल देती तो आपके कमेंट सबसे जल्दी आते, अरे दीदी आपने तो बोला चाकू से सब्जी नहीं काटते इस दिन, आपने तो चाकू से काट के डाल दी। वैसे बछ बारस तीस तारीख को है, आप भी इस तरह की रेसिपी बना सकते हैं। और हमारे यहाँ तो काफ़ी मतलब धूमधाम से मनाया जाता है बछ बारस का त्यौहार, बहुत ही अच्छा लगता है। हमारे राजस्थान में मतलब हमारे हिंदू रीति रिवाज में काफ़ी सारे ऐसे त्यौहार होते हैं जो बहुत ही अच्छे लगते हैं हमें सेलिब्रेट करना। तो देखिए, पहले हो सके जितनी आप रोटी को तवे पे सेक लीजिए, फिर थोड़ी सी जहाँ से कच्ची रहे ना उसको आप गैस पे सेक लीजिए, क्योंकि बाजरे की रोटी पूरी तरह से तो तवे पे नहीं सिकती है। जैसे हम चूल्हे पे बनाते हैं तो वो अंगारों के आगे रख के सेक लेते हैं। तो ये लीजिए हमारी रोटी बनकर तैयार है। तो हम सर्व कर लेते हैं। ये हमारी सब्जी, कढ़ी और साथ में गर्मा गर्म bajre ki roti. इसके ऊपर डालेंगे हम घी और गुड़। आप देसी शक्कर भी ले सकते हैं, क्योंकि अभी थोड़ा गर्मी का मौसम है तो आप गुड़ नहीं खाते तो शक्कर भी ले सकते हैं, लेकिन इस कॉम्बिनेशन के साथ ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, गुड़, घी, कढ़ी और ये सब्जी। इसके साथ आप दही ले सकते हैं, चटनी भी ले सकते हैं। वैसे बना रहे हैं आप तो। तो video कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।